हाँ तो मेरे प्यारे बच्चों, एक बार फिर सभी का स्वागत है हमारे और आपके इस प्यारे से ब्यूटीफुल से छोटे से channel Jay Mahadev academy learning program में, ठीक है। और आज हम लोग क्लास ट्वेल्थ की फिजिक्स में गतिमान आवेश और चुंबकत्व, मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म का, ठीक है, एक बहुत ही शानदार सा टॉपिक पढ़ने वाले हैं, ठीक है। हर बार आपके एग्जाम में आता है, ठीक है, और बहुत ही अच्छा टॉपिक होने वाला है। बहुत मन से पढ़ेंगे, पूरा धीरे धीरे पढ़ेंगे। कॉपी पेन निकाल लो, नोट्स बनाना स्टार्ट करो और शुरू करते हैं। तो हेडिंग लगाओगे सभी लोग, आज का जो टॉपिक है वह है चल कुंडली धारा मापी। हेडिंग लगाओगे, हिंदी में बड़ा खतरनाक है, चल कुंडली धारा मापी, ठीक है। आज की क्लास का टॉपिक है चल कुंडली धारा मापी। अंग्रेजी में बच्चा लोग इसे बोलते हैं moving charge, moving charge, charge galvanometer, galvano, G A L V A N O, galvanometer, ठीक। क्या होता है चल कुंडली धारा मापी, मूविंग चार्ज galvanometer? एक ऐसी युक्ति, एक ऐसी डिवाइस जिसके द्वारा किसी भी धारा परिपथ में, किसी भी धारा परिपथ में धारा का संसूचन या मापन किया जाता है। मैंने अभी शुद्ध हिंदी में बोला है, आराम से समझिएगा, इंग्लिश में बोलूंगा बहुत प्यार से समझोगे। एक ऐसी युक्ति जिसकी सहायता से किसी भी धारा परिपथ में, किसी भी परिपथ में या किसी भी चालक में धारा का संसूचन या मापन किया जाता है। तो हम कह सकते हैं एक ऐसी युक्ति, एक ऐसी युक्ति, ठीक है, आराम से समझो, जिसकी सहायता से, जिसकी सहायता से, सहायता से किसी परिपथ में, किसी परिपथ में धारा का संसूचन, संसूचन, अंग्रेजी बड़ी प्यारी है, डिडक्शन, डिटेक्शन, डिटेक्शन मतलब पता करेगा ये तार है, अब इसमें करंट है कि नहीं है, छू के नहीं पता करना, छू के नहीं पता करना। तुम्हें क्या करना है, galvanometer लाना है। कैसे होता भी हम बताएंगे। तुम्हें क्या करना है, galvanometer लाना है, इसके टर्मिनल पे लगाना है, वहां पे सुई हिलेगी, वो बताएगी करंट है, ठीक। तो छू के पता करो कि खुद झरने आ जाओगे, क्या मतलब है, ठीक है। तो धारा का संसूचन या मापन, मापन माने तो पता है मेजरमेंट, ठीक है, मेजरमेंट, ठीक है, किया जाता है, किया जाता है।
समझ गए? तो पहली बात यह है कि चल कुंडली धारा मापी क्या है, मूविंग चार्ज galvanometer क्या है, तो आप किसी को बता सकते हो कि ऐसी युक्ति, ऐसी व्यवस्था जिसके द्वारा किसी परिपथ में धारा का संसूचन या मापन किया जाता है। करंट को डिटेक्ट करते हैं या करंट को मेजर करते हैं, करंट को डिटेक्ट करते हैं या करंट को मेजर करते हैं। दो प्रकार के आपको पढ़ना है। आपके सिलेबस में दो प्रकार के धारामापी हैं। पहला नंबर जो है जिसे हम कहते हैं निलंबित कुंडली धारामापी। क्या बोलते हैं बच्चा लोगों? निलंबित कुंडली धारा मापी। अंग्रेजी में बोला जाता है suspended coil galvanometer. Suspended coil galvanometer, galvanometer. ठीक, आराम से समझो, जल्दबाजी में समझोगे मजा नहीं आएगा। ठीक, धीरे धीरे समझोगे, पूरा आज का आज इसी वीडियो में आपके दिमाग में फिट हो जाएगा। ठीक है, आप सोचोगे मेरे सामने रखा है galvanometer, फील करोगे कि मेरे सामने रखा है galvanometer, चेक मत कर लेना, करने लगना अभी। ठीक है, निलंबित कुंडली धारा मापी। दूसरा हम पढ़ेंगे, दूसरा हम पढ़ेंगे बच्चा लोगों, कीलकित कुंडली धारा मापी। कीलकित कुंडली धारा मापी, और इसे एक नाम से और भी जाना जाता है, वो दूसरा नाम है वेस्टर्न धारा मापी। वेस्टर्न धारा मापी, दोनों एक जैसे हैं, दोनों एक जैसे हैं, सिद्धांत दोनों का एक है। फर्क क्या होता है, ये वाला जो धारा मापी है, ये वाला जो धारा मापी है, इसे दो फास्फर ब्रांच की पत्तियों के बीच में कॉइल को लपेट करके, कॉइल बना करके, ठीक है, एक लैंप और शीशे के माध्यम से इसका डिडक्शन पढ़ा जाता है। और ये वाला जो धारा मापी है, कीलकित कुंडली धारा मापी है, वेस्टर्न धारा मापी, इसमें क्या होता है, इसमें जब करंट का मापन करते हैं तो उसके लिए एक पैमाना होता है, एक मीटर होता है, ऐसे ऐसे उस पर लिखा होता है जीरो, दस, बीस, तीस, ऐसे दस, बीस, तीस, ऐसे लिखा होता है। ठीक, देखे होगे कुछ लोग, इलेक्ट्रीशियन की दुकान पे होता है, दो ऐसे लाल एक काला तार निकला होता है, कहीं पर चेक करना होता है, एक इधर लगाए एक इधर लगाएगा, फिर सुई हिलती है ऐसे ट्र, इधर से हिलती है ट्र, ऐसे हिलती है, आवाज़ नहीं आती बेटा, समझ रहे हो, घूमती भर है, आवाज़ नहीं आती है। तो वेस्टर्न धारा मापी या कीलकित कुंडली धारा मापी, इंग्लिश में इसको बोलते हैं pivoted, pivoted coil galvanometer, galvanometer. ठीक है, मेरी ये इंग्लिश वाली राइटिंग समझ जाना, सुंदर लिखता हूँ, इसमें मेरा दोष नहीं है। ठीक है, या वेस्टर्न कॉइल galvanometer, ये दो हमें पढ़ने हैं। ठीक, तो पहले आप नोट कर लें इतना, क्या होता है चल कुंडली धारा मापी, कितने प्रकार का होता है चल कुंडली धारा मापी। ठीक है, इतना नोट कर लो पहले भाई। अब हम आएंगे इसकी रचना पर, नोट करो सभी लोग।
हो गया सबका, आगे बढ़ें। चलिए रफ कर दें इसे, मिटा दें। चलो तो पहली हेडिंग हम लोग लगाएंगे। अच्छा, हेडिंग के पहले ये दोनों galvanometer किस प्रिंसिपल पर वर्क करते हैं, इनका सिद्धांत क्या है, किस सिद्धांत पर काम करते हैं। पिछली क्लास में हमने आपको पढ़ाया था इनका सिद्धांत क्या है। पिछली क्लास में हमने आपको पढ़ाया था कि जब कोई करंट कैरिंग कॉइल, मतलब धारावाही का, जब कॉइल को क्या बोलते हैं, कुंडली, धारावाही कुंडली को एक चुंबकीय क्षेत्र के बीच में रखा जाता है तो उसमें एक बल आघूर्ण उत्पन्न होता है। हमने आपको सिखाया था, दिखाया था कि एक कॉइल बनाएंगे ऐसे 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 करके, तार लपेट के ऐसे ऐसे, ये ऐसे ऐसे तार लपेटेंगे, बनाएंगे, ठीक। और जब इसके बीच में हम एक मैग्नेटिक फील्ड के बीच में इसको रखेंगे तो ऐसे टर से घूम जाएगी, घूमेगी। आवाज नहीं आती तो मैं फील कराने के लिए पढ़ा बताते हैं इसे, ऐसे घूमेगी, घूमेगी ना, उसी प्रिंसिपल पे वर्क करती है। कोई आपसे पूछे कि मूविंग चार्ज galvanometer का प्रिंसिपल क्या होता है, किस सिद्धांत पर काम करता है, तो आप उसको बताओगे कि जब, जब लिख लो भैया आज सब, आज थोड़ा छापने वाली क्लास है, मजा भी आएगा धीरे धीरे पढ़ोगे तो, ठीक है। जब, ठीक है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में, एक समान चुंबकीय क्षेत्र में, चुंबकीय क्षेत्र में धारावाही, धारावाही कुंडली को रखा जाता है, रखा जाता है तो उस पर, उस पर चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र बल आघूर्ण उत-, बल आघूर्ण आरोपित करता है, आरोपित करता है, ठीक है। पूरा थ्योरी है, न्यूमेरिकल भी करेंगे, लेकिन आज के लेक्चर के बाद नहीं, कल के लेक्चर के बाद, ठीक। ये होता है इसका प्रिंसिपल। जब एक समान चुंबकीय क्षेत्र में किसी धारावाही कुंडली को रखा जाता है तो उस पर एक बल आघूर्ण उत्पन्न होता है और वो कॉइल, और वो कॉइल ऐसे ट्र से घूम जाती है, ठीक। चलिए इतना नोट करें भाई, हो गया सबका, ये सिद्धांत है, ठीक। सिद्धांत के बाद अब हम आएंगे इसकी रचना पर। किस पर? इसकी रचना पर, जिसे अंग्रेजी में बोला जाता है कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन, ठीक। कैसे बनाई जाती है या कैसे बनाया जाता है मूविंग चार्ज galvanometer, ठीक है। पहला नंबर पढ़ रहे हैं निलंबित कुंडली धारामापी, ठीक। रब कर दे बच्चा इसे। तो अभी हम पढ़ने जा रहे हैं पहला वाला, निलंबित कुंडली धारामापी, सस्पेंडेड coil galvanometer. क्या पढ़ने जा रहे हैं बताओ? निलंबित कुंडली धारामापी, कुंडली धारामापी, सस्पेंडेड coil galvanometer. कैसे बना होता, आराम से समझना। चित्र बनाएंगे, बढ़िया सुंदर सा चित्र बनाएंगे। चित्र अच्छे समझ गए तो पूरा समझ में आ जाएगा, बहुत आसान लगेगा, समझो। इसमें क्या होता है, ये हमारे पास एक तार है, तार का एक तार टर्मिनल है, समझ रहे हो। तार में भाई जैसे हमें क्या है, ये वाला तार है, इसमें पता करना है करंट है या नहीं है। हम क्या करेंगे, तार को बीच से कट करेंगे, ठीक है। एक सिरा लगाएंगे galvanometer में, एक सिरे से मतलब धारा जाएगी और दूसरा सिरा इससे galvanometer धारा पाएंगे। तो हम क्या करते हैं, ये वाला एक तार का टर्मिनल है टी वन, कौन सा टर्मिनल है, टी वन, टर्मिनल माने सिरा, टर्मिनल माने सिरा, ठीक है। ये वाला जो टर्मिनल है, ये वाला टर्मिनल है टी वन, इसमें से हम ये एक टर्मिनल बना करके एक ये यहाँ पर मरोड़ पत्ती लाते हैं। मरोड़ पत्ती मतलब एक जैसे हमने ले लिया कोई ये मार्कर ले लिया और मार्कर ऊपर ला करके ऐसे तार लपेट दिया। मरोड़ पत्ती के ऊपर क्या करते हैं बच्चा, ऐसे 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 करके तार लपेट देते हैं। ये क्या है बोलो, इसे कहते हैं मरोड़ पत्ती। मरोड़ पत्ती जिस पर तार को मरोड़ा जाए, जिस पर तार को मरोड़ा जाए। उसके बाद, उसके बाद आराम समझना, जहां ना समझ में आए, जहां ना दिखाई दे बता देना, पैसा वापस कर देंगे, लेकिन पहले जमा कर दो तब, ठीक है। ये क्या है, ये होती बच्चा एक फास्फर ब्रांच की, फास्फर ब्रांच की पतली पत्ती, दुबली पत, पतली पत्ती, ठीक है। क्या काम होता है इसका? इसका काम होता है कि अभी हम कॉयल में एक टार्क उत्पन्न करेंगे, एक आघूर्ण उत्पन्न करेंगे। केवल सुनिए आज के लेक्चर को, बहुत प्यार से समझो। क्या करेंगे, एक बल आघूर्ण उत्पन्न करेंगे तो वाली कॉयल शांति से बैठेगी नहीं, फिर ऐसे घूमेगा, टर से घूमेगी, ठीक है, लेकिन घूम जाएगी। मान लीजिए हमने करंट बंद कर दी तो फिर उसको उसी तरह से आना है, तो हम क्या करते हैं, एक पत्ती लगा देते जिसमें एक मतलब कहा जाए कि दृढ़ता होती है, वो घूम करके ऐसे फिर से वहां ले आती है उस कॉयल को। जैसे कॉयल यहां से घूम के ऐसे ये ऐसे हो गई, समझ रहे हो, फिर ये पत्ती क्या करेगी, उसको कहेगी नहीं फिर से तुम वहीं आओ, फिर से ऐसे ले आएगी, ठीक। इसका काम ये होता है, समझ गए। चलो फिर ये क्या है, फास्फर ब्रांच की पत्ती। इस पत्ती के नीचे यहां पर हम एक कॉयल बनाते हैं, हम एक कॉयल बनाते हैं। कॉयल कैसे बनाते हैं, ले आए तांबे का तार, लपेटना शुरू कर दिया, लपेटो भाई, चलो लपेटने में तुम लोग कभी पीछे हटते नहीं हो। ये हमने लपेटना शुरू किया, ठीक। ये कर, कर रहे हैं बताओ, लपेट रहे हैं सर, आप लपेटवाते बहुत हैं। ये देखो लपेट रहे बेटा ऐसे, ये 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 ऐसे, ठीक। बस करें, ज़्यादा लपेट दिए क्या, बस करो, लो अच्छा इतना।
एक टर्मिनल यहाँ से निकल आएगा, एक टर्मिनल आपका ये वाला इससे जुड़ा हुआ है, इसे जोड़ दें, इसे थोड़ा फील आए ना, जुड़ा हुआ है। और इसके बीच में क्या करते हैं कि एल्युमिनियम का फ्रेम रख देते हैं। ये जो बीच में मैं रख रहा हूं ये क्या है? ये है एल्युमिनियम का फ्रेम, एल्युमिनियम का फ्रेम, ठीक। और इसके बीच में ये, इसके बीच में एक नर्म लोहे की क्रोड रख दी, बना दी जाती है, नर्म लोहे की क्रोड बना दी जाती है। समझो भैया, आज के लेक्चर में बातचीत एकदम नहीं होगी, केवल और केवल पढ़ाई होगी, ठीक। ये क्या है? एल्यूमिनियम का फ्रेम। ये क्या है? नर्म लोहे की क्रोड। ये क्या है? तांबे के तार की कुंडली। ये जो ऐसे लपेटा गया है ये क्या है बोलो? ये है तांबे के तार की कुंडली। इसको कहेंगे तांबे के तार की, तार की बताओ क्या कुंडली, तुम्हारी जन्म कुंडली नहीं, तांबे के तार की कुंडली, ठीक ऐसे। अच्छा, ये पूरा सिस्टम बनाने के बाद हम नीचे क्या करते हैं, नीचे लगाते हैं कि स्प्रिंग। ये क्या लगा दिया भैया? ये स्प्रिंग है। ये क्या लगा दिया? स्प्रिंग है। ये स्प्रिंग क्या करेगी? वही बदले वाला आघूर्ण उत्पन्न करेगी। सर ये कौन सी फिजिक्स पढ़ा रहे हैं, बदले वाला आघूर्ण। हमने इसको धारा प्रवाहित करा के इस कॉइल को ऐसे घुमाया था, ये स्प्रिंग अपना बदला लेगी, ये फिर उसको वही अवस्था में लाएगी, ये पत्ती भी अपना बदला लेगी। तो ये दोनों किस लिए लगे हैं? ये बदले वाला आघूर्ण उत्पन्न करते हैं। और ये किस लिए लगी हुई है बताओ? ये केवल आघूर्ण उत्पन्न करती है। बात समझ में आ रही ना? चलिए हाँ भाई, तो चित्र में आगे चले। कहाँ गया रे, कहाँ गया रे, बस एक सेकंड, हाँ देखना पड़ता है, मुझे खुद भूल जाता चित्र उत्र। हाँ दिमाग में बना रहता है, ऐसे ऐसे होता है, और सुंदर चित्र बनाने के लिए सामने रखना पड़ता है, ठीक। चलो फिर उसके बाद यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर ये दूसरा टर्मिनल टी टू होगा, यहाँ से हमारी ये वायर निकल आएगी, यहाँ से करंट को भेजेंगे, यहाँ से धारा जाएगी, ये धारा गई, ये आई, ये आई, फिर यहाँ से आई, ऐसे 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 ऐसे, ठीक है, समझ रहे हो ना, ऐसे आई, ऐसे आई, आई आई आई, ये क्या आई, धारा आई बेटा, और कुछ नहीं आई, ठीक है, ये ऐसे आई धारा, ठीक। ये पूरा सिस्टम बनाने के बाद तुम्हें करना क्या है कि इस कॉइल को, इस कॉइल को जो तुम्हारे सामने दिख रही है, दो प्रबल शक्तिशाली चुंबकीय ध्रुवों के बीच में रख देना है। दो प्रबल शक्तिशाली चुंबकीय ध्रुव नॉर्थ साउथ के बीच में रख देना है। घोड़ा नाल चुंबक, चुंबकीय ध्रुव नॉर्थ साउथ के बीच में या उत्तरी दक्षिणी के बीच में रख देना है। सर ये क्या बता रहे, घोड़ा नाल चुंबक, बेटा इसको इंग्लिश में बोला जाता है हार्सू मैग्नेट।
अब आपको ये जो दिख रहा है ना, ये आप सामने से नहीं देख रहे हो, galvanometer सामने से ऊपर से देख रहे हो। इसको फील करो, फील देते हैं तुमको इसकी, इसकी फील देते हैं। तुमने पाइप देखा है, जो घर में पाइप होता है, पानी वाला पाइप, उस पाइप को बेटा ऐसे बीच से काट दो। ये पाइप है, ये देखो ऐसे पाइप है ना, ये वाला देख रहे हो, इस पाइप को बीच से काटना, खड़ा खड़ा पूरा काट देना है। काट दिए। अब जब पाइप को काटोगे तो पाइप ऐसे कट के आएगा। देखो समझो, सोचो पहले, इधर देखो, इधर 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 देखो, इधर आओ आओ। हमने ये पाइप लिया, इस पाइप को बीच से काटा, ऐसे काट दिया, ठीक है। और जब इसको बीच से काट दिया तो ये पाइप ऐसे आएगा, तो उस आकार का, ठीक है। अब उसे सामने से तुम देख रहे हो तो तुम्हें ऐसे दिख रहे हैं। अब अगर ये पाइप तुम्हें इधर से दिखाएँ तो इसी तरह से दिखेंगे भाई, बात समझ रहे हो। तो ये जो चित्र बना हुआ है इसे हम ऊपर से ऐसे देख रहे हैं, ऐसे झांक रहे हैं, समझ रहे हो बात को, ऐसे देख रहे हैं। क्लियर हुआ कि नहीं बताओ? हारसू मैग्नेट बहुत अच्छे, समझ तो गए बच्चा, क्लियर हुआ? तो ये लुक कहाँ का है, ये अब galvanometer कैसे ऊपर से झांक रहे हैं, ठीक है, ऐसे पैक है, ऐसे पूरा बना हुआ है, उस बीच में कॉयल लगी, नर्म लोहे की क्रोड भरी है, एल्युमिनियम का फ्रेम लगा है। बात समझ में आई कि नहीं आई? रचना इसकी क्लियर हुई कि नहीं बताओ पहले। चित्र बना लोगे ना एग्जाम में, एग्जाम में आज बना लोगे ना भाई, पक्का बना लेना। अच्छा, इतना सुंदर चित्र बनाने के बाद फिर इसकी रचना में हम थोड़ी सी रामकथा लिखना पसंद करेंगे। उस रामकथा में क्या लिखना पड़ेगा, बोल दे रहे हैं, बाकी तुम लोग अपने से लिखना। देखो ये सब लिखने पढ़ने वाली चीजें तुम लोग अपने से क्या करो। क्या लिखोगे, इसमें एक तांबे के तार की, बताओ किसकी, तांबे की तार की, ठीक है, आयताकार कुंडली होती है जो कि एक एल्युमिनियम के फ्रेम के ऊपर अलग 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 फेरे लपेट कर बनाई जाती है। अलग अलग जरूर बोल देना, अलग अलग फेरे लपेट कर बनाई जाती है, इतना लिख दोगे, ठीक है। उसके बाद लिखोगे इस कुंडली को एक फास्फर ब्रांच की पत्ती के द्वारा एक मरोड़ टोपी से होते हुए सिरे, पहले सिरे तक पहुंचाया जाता है, ठीक है। दूसरे सिरे पर एक इस वो क्या स्प्रिंग, स्प्रिंग और दूसरा सिरा टी टू होता है। इस पूरी कुंडली को दो प्रबल चुंबकीय क्षेत्र या प्रबल चुंबकीय ध्रुव उत्तरी दक्षिणी ध्रुवों के बीच में रखा जाता है, ठीक है। थोड़ा हिंदी कठिन है इसलिए मैं खुद फंस रहा हूं समझो बोलने में। प्रबल चुंबकीय ध्रुव उत्तरी दक्षिणी ध्रुवों के बीच में रखा जाता है। क्लियर हुआ भैया, लिख लोगे ना सब लोग? ये देखो शुरू हो गए, हो गया सबका इतना। अब इसका चित्र हो गया, इसकी रचना हो गई, इसका सिद्धांत हो गया। अब ये काम कैसे करता है, इसका सिद्धांत क्या होता है, हमने सिद्धांत शुरू में बताया था, पर इसके सिद्धांत की बात करते हैं। अगर हम बात करें इसके सिद्धांत की, कैसे ये काम करता है, आराम से समझो। देखो होगा क्या कि जब हम यहां से कुंडली में धारा प्रवाहित करेंगे, जब हम कुंडली में यहां से धारा प्रवाहित करेंगे यानी धारा इसमें आएगी, ठीक है, तो इसमें क्या होगा, एक बल आघूर्ण उत्पन्न होगा। कितना पढ़ाए थे पिछले लेक्चर में, tau is equals to N I A B sine theta, याद है? यदि यहां पे समझना, यदि कुंडली में, कुंडली में प्रवाहित धारा, प्रवाहित धारा स्मॉल आई हो तो, स्मॉल आई हो तो, ठीक है, तो कुंडली में उत्पन्न बल आघूर्ण, कुंडली में उत्पन्न बल आघूर्ण, बल आघूर्ण टाउ इज इक्वल्स टू बोलो बच्चा N I A B sine theta, यही फॉर्मूला होता है, tau is equals to N I A B sine theta, ठीक। अच्छा, इसमें इन सबको जानते तो हो ना कौन क्या है, पहचान भूल गए पिछले वाले दिन को, सर नहीं पढ़े, एक बार देख लिए तो समझ में आ गया था, ऐसे मत बोला करो। एन आई ए बी में पहचान लो, फिर से याद करा दे। एन माने फेरों की संख्या, एन माने फेरों की संख्या। ये जो कॉयल बनाए हो, इस कॉयल में कितने फेरे लगाए हो, बीस फेरे लगाए हो तो एन बराबर बीस, पचास फेरे लगाए हो तो एन बराबर पचास, सत्तर फेरे लगाए हो एन बराबर सत्तर, ऐसे रखना, ठीक। फेरों की संख्या। आई माने, आई माने, आई माने बच्चा कुंडली में धारा, कुंडली में धारा, जो अभी आई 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 तेरी याद आई वाली जो आई थी वही आई, ठीक है। ए माने, ए माने, ए माने कुंडली का क्षेत्रफल। भाई आयताकार कुंडली हमने ऐसे बनाई है, तार लपेटा यूं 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 ऐसे ना, तो बीच में एक आयत बना, उसका एरिया है क्या, ये ए, ये क्या है, कुंडली का क्षेत्रफल। इसको क्या बोलेंगे बच्चा, कुंडली का क्षेत्रफल। क्लियर हुआ? बी को तो जानते हो, दुनिया जानती है, चुंबकीय क्षेत्र। बी क्या है, चुंबकीय क्षेत्र, ये सब जानते हो। हम तुम्हें मेन समझाना चाहते हैं व्हाट इज थीटा है, थीटा क्या है समझो रे, इधर समझो, थीटा क्या है। Theta is the angle between, English में बोले हजम कर लोगे, सुनो पहले, theta is the angle between area vector of coil and magnetic field. उड़ गई, उड़ गई इंग्लिश। सुनो एक बार फिर से, हम क्या बोल रहे हैं, थीटा चुंबकीय क्षेत्र और इस आयताकार कुंडली के क्षेत्रफल सदिश के बीच बना कोण है। अच्छा, किसी कॉयल का क्षेत्रफल सदिश कहां होता है, किसी कॉयल का क्षेत्रफल सदिश कहां होता है, परपेंडिकुलर ऑन द एरिया।
क्षेत्र के लंबवत। हम बोले, हम बोले, ए भैया, ए बाबू समझो, इधर इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, समझो। हम बोले कि इस वाले एरिया का, ये जो ऐसे रखे, इस वाले एरिया का एरिया वेक्टर कहाँ है, परपेंडिकुलर डाल दो ये। हमने तुमसे पूछा इस वाले एरिया का परपेंडिकुलर कहाँ, वो एरिया वेक्टर कहाँ, तुमको लोग सर ये समझ में आई बात, ऐसे रख दें तो ये मतलब हमेशा जो एरिया है उस पर जो परपेंडिकुलर होगा वही इसका एरिया वेक्टर होता है। अच्छा, अब उसके बाद अगर बात करें कि यहां पर मैग्नेटिक फील्ड कहां है, भैया ये हार्सो मैग्नेट है, घोड़ा नाल चुंबक है, पाइप वाला चुंबक है, इसमें जो चुंबकीय क्षेत्र होगा वो नॉर्थ टू साउथ एक समान चुंबकीय क्षेत्र होगा, नॉर्थ टू साउथ एक समान चुंबकीय क्षेत्र होगा। आप फील करो, थोड़ा सा फील लेना, इधर इधर आओ, समझो, फील लो। ये देखो magnetic field north to south ऐसे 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 है ना, नॉर्थ टू साउथ यहां से ऐसे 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 ऐसे, ठीक। कॉइल ऐसे रखी, ये कॉइल ऐसे रखी, कॉइल ऐसे रखी है, एरिया वेक्टर बोलो ये आ गया इधर बाहर आ, तुम्हारे मुंह की तरफ ये आ रहा है, आया कि नहीं आया? बताओ थीटा कितना बना, ईमानदारी बोला, नब्बे डिग्री बना कि नहीं बना? बना नब्बे डिग्री। फिर से एक बार समझो, magnetic field north to south ये जा रहा है। कुछ बच्चे रट लेते हैं कि इसमें नब्बे रखा जाता है, अरे कैसे नब्बे रखा जाता है भाई, कैसे नब्बे रखा जाता है, समझो। आओ इधर देखो पहले, नॉर्थ टू साउथ ये मैग्नेटिक फील्ड है, कॉइल आपकी मेरे बाबू ऐसे रखी है। अब बताओ एरिया इधर है, मैग्नेटिक फील्ड उधर है, थीटा कितना बना? नब्बे डिग्री। मान गए ना, बन गया नब्बे डिग्री। तो ऐसे थीटा हो जाता है कितने डिग्री? नब्बे डिग्री। तो लिख दें थीटा यहां पे कोण किसके बीच का है, मैं इंग्लिश में लिख दूं, the angle between, angle between, between किसके किसके बताओ, area vector of coil, area vector of coil. समझ जाना भैया, थोड़ा इंग्लिश पढ़ाने का मूड है क्योंकि इसके जो टर्म है हिंदी में बहुत कठिन हो जाते हैं, इसलिए मैं इंग्लिश बोलने का प्रयास करता हूं। Area vector of coil and magnetic field, and बोले तो मैग्नेटिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड कौन सी फील्ड बोलो, मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। अच्छा यहां पे कितना है बोलो, नब्बे डिग्री, यहां पे कितना है नब्बे डिग्री। अच्छा इनको सबको मिटा दें, इनको सब तो पहचान रहे हो तुम लोग, चाचा दादा के लड़के लगते हैं ना, मिटा दे, लो मिटा दिया। आगे आ जाओ, अब समझो, समझना, इधर टर्मिनल ना मिटा देना, धारा कहां से मिलेगी सर? कुछ बच्चे सोच में पड़ जाएंगे बेचारे, सर जा तो रही है, आ नहीं रही है करंट, ऐसे कहा बत्ती नहीं आएगी तो फिर नापेंगे किसे ना। चलो अगली बात समझें, तो हमने आपको क्या बताया, अधिकतम बल आघूर्ण के लिए।
अधिकतम बलाघूर्ण के लिए, या हम कहें इस कंडीशन पे theta is 90 degree, theta is 90 degree, then tau max is equals to N I A B, tau max is equals to N I A B. अब देखो एक बात समझो, ये बलाघूर्ण उत्पन्न होगा और हमने दो चीजें इस पे पहले से लगा रखी है, एक ये वाली स्प्रिंग और एक ये फास्फोरस ब्रांच की पत्ती। इनका काम क्या है? इनका काम होता है बदले का आघूर्ण उत्पन्न करना, बदले का आघूर्ण उत्पन्न करना मतलब इस आघूर्ण का बदला लेना, समझ गए? जैसे ही जब तक करंट जा रही है ऐसे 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 ऐसे, तब तक ये कॉइल घूमी रहेगी, ऐसे टर्र से घूम जाएगी, ठीक है। लेकिन जब करंट बंद कर दोगे, जब करंट बंद कर दोगे, ये दोनों एक्टिव हो जाएँगे। ये कहेंगे जितना तुमने बदला, जितना तुमने घुमाया उसके बदले हम अब घुमाएँगे। ऐसे घुमाए थे, ऐसे घुमा दिए थे, ये दोनों मिलकर के फिर वहीं लाएँगे। क्लियर हुआ? ठीक है। तो यहां पर लिख देना नीचे कि इस बलाघूर्ण, इस बलाघूर्ण, बलाघूर्ण के विपरीत, विपरीत के विपरीत दिशा का बलाघूर्ण नहीं लिख रहे, ऐसे लिखना, ना, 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 गंदी बात लिख रहे हैं। यह बलाघूर्ण स्प्रिंग में, ए, क्या लिख डाले रे, यह बलाघूर्ण स्प्रिंग में, स्प्रिंग में विपरीत बलाघूर्ण उत्पन्न करेगा, विपरीत बलाघूर्ण, बलाघूर्ण उत्पन्न करेगा, उत्पन्न करेगा, ठीक है। अच्छा, मान लेते हैं कि इस बलाघूर्ण से जो एक हमारी कॉइल घूमी वो मान लो 30 डिग्री घूम गई, एंगल में सोचो 30 डिग्री घूम गई, ठीक है, कितनी घूमी? 30 डिग्री घूमी। तो वो वाला एंगल अगर मान लो फाई है, तो भैया ये वाला जो एंगल फाई है, ये एंगल फाई इस बलाघूर्ण के सॉरी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, अनुक्रमानुपाती होगा। थोड़ा सा इस बात को सोचते हैं, समझते हैं, पहले आराम से सुनो। हमने क्या कहा कि मान लो, मानने में कहीं पीछे रहते नहीं महादेव वाले, समझो, मान लो कि जो कॉइल घूमी, जब हमने इसको करंट दिया तो ये कॉइल घूमी 30 डिग्री घूमी। दूसरी बार हमने धारा और बढ़ाई और ज़्यादा टार्क उत्पन्न हुआ, एन आई ए बी का मान बढ़ गया। बात को सुनो पहले, एन आई ए बी का मान बढ़ गया, अब की 30 नहीं अब की 35 घूमेगी। तीसरी बार हमने धारा और बढ़ाई, एन आई ए बी का मान और बढ़ गया, ये 35 के बजाय 40 घूमी।
बात समझ में आ रही ना? तो भैया जितना ज्यादा टार्क उत्पन्न होगा, जितना ज्यादा बलाघूर्ण उत्पन्न होगा, उतना ज्यादा विक्षेप उत्पन्न होगा। सपोज दैट, मान लिया जाए, मार नहीं दिया जाए, मान लिया जाए कि जो विक्षेप कोण है वो है फाई, विक्षेप कोण कितना है फाई, तो ये प्रोपोर्शनल हो गया किसके, एन आई ए बी के, एन आई ए बी के। अब समझो, राज की बात बताते हैं, मम्मी पापा से भी ना बताना कि जब इसको हटाते हैं तो कांस्टेंट लगाते हैं। ये महाभारत में भी लिखा है, ये महाभारत में भी लिखा है, तुम लोगों ने देखी नहीं है ना इसीलिए। चलो अगर यहां से आई बराबर निकालें, आई बराबर, आई बराबर बताओ क्या आ जाएगा, सी अपॉन, चलो रे इधर नीचे आ जा रे, एन ए बी फाई, आई बराबर क्या आया, C upon N A B phi. बताओ समझ में आया कि नहीं आया? आई बराबर आ गया C upon N A B phi. अब बोलो बाबा ये कांस्टेंट, बोलो हाँ सर। ये कांस्टेंट, बोलो हाँ सर। अरे हाँ सर पहले सुन लो, कहे कांस्टेंट है, हमने कसम खाई कि ये कांस्टेंट लगाया है तो ये कांस्टेंट है। एन क्या है, फेरों की संख्या। अरे भैया शुरू में 20 फेरे लपेट लिए, धारा नाप लिए, दूसरी बार मन किया 100 फेरे लपेट लिए, धारा नाप लिए। बात समझ में आई कि नहीं आई? अब बीच में थोड़े धारा नापते समय दो फेरा और लपेट दो, ऐसे थोड़े काम चलेगा कि बीच में धारा नहीं सही से नाप पा रहे हो, तीन फेरे और लपेट दो, अरे एक बार लपेट लो फिर नाप लो, <laughs> ऐसे माना जाता है। ठीक, समझ रहे हो बात को? एक बार लपेट लो फिर मान लो। तो ये नंबर ऑफ फेरा, नंबर ऑफ फेरा ये भी कांस्टेंट होगा। ये क्या है भैया, एरिया, कॉइल का एरिया भी फिक्स होगा। शुरू में बात हो चुकी है हमारी, तुम्हारी डील हो गई है कि ये एक समान चुंबकीय क्षेत्र की घटना होगी। पूरी कहानी कहां की है बताओ, एक समान चुंबकीय क्षेत्र की है। ठीक, तो ये सब कांस्टेंट है, ये सब कांस्टेंट है। तो बोलो I is the proportional to phi, I is the proportional to the phi. इसका मतलब, इसका मतलब धारा ज्यादा तो विक्षेप ज्यादा, धारा कम तो विक्षेप कम। बात समझ में आई कि नहीं आई? फार्मूले में साइन थीटा कैसे आता है बेटा, इसके पीछे पढ़ के आए हो, पहले बताओ, इसके पहले वाला लेक्चर पढ़ के आए हो? सही सही बोलना, नोट कर लो पहले इतना, समझ में आया? इसके नीचे लिख देना, अतः धारा मापी में प्रवाहित की गई धारा कुंडली में उत्पन्न विक्षेप के क्या होती है, अनुक्रमानुपाती होती है। नोट करो, फोटो बनाओ ना, नोट कर लो सब लोग।
नोट कर लो, नोट कर लो, नोट कर लो। और ये जो C अपॉन एन ए बी लिखा है, इसको हम कहते हैं धारा परिवर्तन गुणांक। क्या कहते हैं? धारा परिवर्तन गुणांक। समझ में बात आई भैया? रफ करें, आगे बढ़ें, बढ़ते रहें, जिंदगी का काम ही है बढ़ना, ठीक है। तो समझ में आया, हमने इसकी रचना बढ़ाई, बताई, इसका सिद्धांत बताया और कैसे काम करता ये सब कुछ बता दिया, ठीक है। अब हम बात करेंगे धारा मापी की सुग्राहिता। धारा सुग्राहिता बहुत बड़ा टॉपिक है, आज के लेक्चर में खत्म नहीं होगा, कल, कल भी पढ़ाना पड़ेगा इसको। अगली हेडिंग लगाओगे धारा मापी की धारा सुग्राहिता। क्या हेडिंग लगाओगे बताओ? धारा मापी की धारा सुग्राहिता, धारा सुग्राहिता, ठीक है। ये बच्चा लोगों इसको रटना पड़ेगा, रटना पड़ेगा, बाद में समझ में आएगा। पहला पॉइंट लिख लेना, इसे डेल्टा आई से प्रदर्शित करते हैं, डेल्टा आई से प्रदर्शित करते हैं। क्या करते हैं? डेल्टा आई से प्रदर्शित करते हैं। रट डालो, रट डालो, रट डालो, रट डालो, बीच बीच बोल दे रट डालो, अभी रट डालो, बाद में समझा देंगे, ठीक। अच्छा, डेल्टा आई बराबर होता क्या है? डेल्टा आई बराबर होता फाई अपॉन आई। अरे phi upon I, what is phi and what is I, बोलो। फाई माने धारा मापी का विक्षेप और आई माने धारा मापी में प्रवाहित धारा। नीचे हम लिख दें इसकी परिभाषा, अतः, अतः किसी धारा मापी में, धारा मापी में, ठीक है, उत्पन्न विक्षेप, उत्पन्न विक्षेप एवं प्रवाहित धारा, एवं प्रवाहित धारा के अनुपात को, के अनुपात को धारा मापी की, धारा मापी की धारा सुग्राहिता कहते हैं, धारा सुग्राहिता कहते हैं। बताइए क्लियर हो गया सब लोगों का भाई? ठीक, चलिए भाई हो गया। अच्छा, अभी हमने फाई बराबर आपको पढ़ाया है, आई बराबर पढ़ाया है ना। चलो थोड़ा सा इस फॉर्मूले को और आगे बढ़ा दें, बढ़ा दें। Delta I is equal to phi upon I का फॉर्मूला हमने बताया, क्या बताया था? C upon N A B into क्या था बच्चा? फाई। बेचारा फाई लुट गया रे फाई। तो डेल्टा आई बराबर बताओ क्या हो गया? एन ए बी अपॉन में सी, एन ए बी अपॉन में सी। नोट कर लो भैया, एन ए बी अपॉन में सी, ठीक है, नोट कर लो भैया।
हो गया न्यू स्टूडेंट, चलो पढ़े रहो, अच्छी बात है। जो लोग नए आए हैं भाई, सब लोग बात करना बंद कर दो, पढ़ाई में ध्यान दो। ये लोग नहीं मानेंगे बेटा, ये नहीं मानेंगे, इनकी आदत है। ये क्लास में आते हैं, कहते हैं हाय रिया, हाय प्रिया, कैसी हो रिया, कैसी हो प्रिया, और जीवन भर बेटा यही करते रह जाओगे। सब मोह माया यार, छोड़ दो, अभी पढ़ लो, पढ़ लो। इस बार मेरा, मेरा पूरा सिलेबस पूरा हो जाए, अगले साल मैं यही वीडियो बनाऊंगा। तुम लोग कह दोगे मैं अगले साल यही वीडियो बनाऊंगा, आया करूँ क्लास में, कैसे बोले हाय, कैसे बोले बाय, कहाँ जाएं, क्या करें, यही सब बताया जाएगा, ठीक। ये देखो, चलिए <laughs> चलो भाई, खुश रहो, पाए लगी, मस्त रहो, खुश रहो। अगली हेडिंग, धारा मापी की वोल्टेज सुग्राहिता। धारा मापी की वोल्टेज सुग्राहिता, हेडिंग लगाओ, धारा मापी की वोल्टेज सुग्राहिता, लगा लो हेडिंग अगली। बेचारे मेरे बच्चे, अगली हेडिंग लगाओ, धारा मापी की, मापी की वोल्टेज सुग्राहिता, वोल्टेज सुग्राहिता। पढ़ा करो, कभी कभी टॉपिक सीरियस हो जाते हैं, बाकी रोज तो क्लास में मजा आती है, हैं? कभी कभी कठिन हो जाती है चीज़ें, तो उसमें क्या होता है कि लगता है इसे पढ़ाते रहो। बार बार हम खुद बोलते रहे, सीधे देखो, कमेंट नहीं करना, केवल पढ़ो, बोला करते ना बीच बीच से तुम लोग से, इसलिए बोलते हैं क्योंकि उस दिन का टॉपिक कठिन होता है और तुम लोग बच्चे हो, बच्चों को बताएंगे नहीं कि कठिन है तो तुम तो फिर उसी मूड पे आओगे, आज भी मज़ा लेंगे, क्लास में मज़ा लेके जाएंगे, बिना मज़ा लिए नहीं जा सकते, ऐसा नहीं करना, ठीक। चलिए, तो वोल्टेज सुग्राहिता में क्या है, पहला नंबर पॉइंट रट डालो रे इसको भी, इसे डेल्टा वी से प्रदर्शित करते हैं, इसे डेल्टा वी से प्रदर्शित करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। सेकेंड पॉइंट, सेकेंड पॉइंट लिख लेना, डेल्टा वी बराबर होता उसी तरह से phi upon V, phi upon V बन गई डेफिनेशन। क्या बोलोगे, फाई बोले तो, फाई बोले तो धारा मापी का विक्षेप, जैसे घूमा था तैंतीस डिग्री, पैंतीस डिग्री वो, ठीक। और आई बोले तो धारा मापी में आई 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 तेरी याद आई ना, वही धारा है बेटा, सीरियस मत हो जाया करो। तो क्या बोलेंगी परिभाषा वोल्टेज सुग्राहिता की, किसी चल कुंडली धारा मापी में धारा प्रवाहित करने पर उसमें उत्पन्न विक्षेप और उसके सिरों के बीच विभवांतर, या कहें उसके टर्मिनल विभवांतर, बात तो वही है सर, सिरा बोलो या टर्मिनल बोलो, बात तो वही है ना, ठीक है। सिरों के बीच विभवांतर के अनुपात को धारा मापी की वोल्टेज सुग्राहिता कहते हैं। नीचे क्या लिखेंगे, अतः, अतः किसी धारा मापी में, धारा मापी में, मापी में धारा प्रवाहित करने पर, लिख लेना बेटा, धारा प्रवाहित करने पर, करने पर उत्पन्न विक्षेप, उत्पन्न विक्षेप व सिरों के बीच, सिरों के बीच विभवांतर, विभवांतर के अनुपात को, अनुपात को क्या कहते हैं बोलो? वोल्टेज सुग्राहिता। अनुपात को धारा मापी की, ठीक है, वोल्टेज सुग्राहिता कहते हैं। क्या कहते हैं बताओ? वोल्टेज सुग्राहिता कहते हैं। क्लियर हुआ बात भैया? फॉर्मूले को थोड़ा आगे बढ़ा लें, बढ़ा लें, बहुत आराम से बढ़ाएंगे। डेल्टा वी बराबर फाई अपॉन वी बराबर आई आर, ये ओम भैया ने बताया था, इंटू, इंटू कुछ नहीं, इंटू कुछ नहीं। अगले लाइन में आओ, डेल्टा वी बराबर फाई अपॉन आई का फॉर्मूला भी बताया गया था, बताओ C upon N B A, N A B या N B A into R लिखा है, इंटू फाइव भी लगाओगे ये फाइव फाइव उड़ जाएगा, ठीक है। तो बताओ डेल्टा वी बराबर फॉर्मूला क्या आ गया, ये ऊपर चला जाएगा एन बी ए अपॉन में C R, N B A upon में सी आर। नोट कर लो भैया सब, ठीक है। चलो हो गया सबका। डेल्टा वी ही क्यों? डेल्टा वी इसलिए वोल्टेज सुग्राहिता, वोल्टेज का पहला वर्ड वी होता है। अरे गरीबो तुम लोग को इतना भी समझ में नहीं आता, प्रदर्शित करना कोई किताब में नहीं लिखा, ठीक है। तुम्हें किसी वेद उपनिषद या महाभारत गीता कहीं पर नहीं मिलेगा कि डेल्टा वी से प्रदर्शित करते हैं। ये हम अपने से बना लेते हैं पढ़ने के लिए। हमें पता चला वोल्टेज की स्पेलिंग होती है V O L T A G E, पहला अक्षर वी मिल गया, हमने डेल्टा के साथ वी लगा दिया, हमने डेल्टा के साथ वी लगा दिया। बात समझ में आ रही ना? ऐसे कर देते हैं डेल्टा वी से ही क्यों। चलो भाई हो गया सबका, आगे बढ़े। तो ये था बच्चा कौन सा, ये था आपका निलंबित कुंडली धारा मापी, सस्पेंडेड coil galvanometer. दूसरा वाला भी यही है। अब उसमें हम आपको सिद्धांत नहीं पढ़ाएंगे, हम आपको उसकी धारा सुग्राहिता नहीं पढ़ाएंगे, हम उसकी वोल्टेज सुग्राहिता नहीं पढ़ाएंगे बेटा, पूरा का पूरा वही है, बस थोड़ा सा फर्क है कि यहां पर इसे हम मरोड़ पत्ती और स्प्रिंग इस सब के बीच में कॉइल लगाए हैं ना, उसमें क्या होगा, दो चुल्ले लाएंगे, चुल्ले बोले तो चुल्ले, चुल्लों के बीच में टांग देंगे कॉइल और घुमाएंगे ऐसे, समझ गए? तो आज की कहानी कुछ वैसे ही होने वाली, चुल्ले लाना है। चलो हेडिंग लगाओगे, हेडिंग लगाओगे कीलकित कुंडली धारामापी या वेस्टर्न धारामापी, कीलकित कुंडली धारामापी या वेस्टर्न धारामापी, हेडिंग लगा लो तो फिर आगे बढ़े। लगा लिए, लगा लिए हेडिंग। कहाँ लगाएं सर, कॉपी में और बेटा कहाँ लगाओगे, ठीक है। तो अगली हेडिंग है कीलकित, कीलकित कुंडली धारा मापी अथवा, अथवा वेस्टर्न धारा मापी। वेस्टर्न, कहीं टर्न लिखा होता है, कहीं टर्न लिखा होता है, तुम लोग समझ जाना। धारा मापी अंग्रेजी में बोलते हैं weston, W E S T O N, ठीक है। बाकी हिंदी में कुछ लोग जो मन हो बोल देते हैं, तुम लोग तो बोलोगे वही है जिसमें से करंट नापी जाती है, जिसमें बिजली का पता लगाया जाता है। <laughs> कुछ लोग कहेंगे इसे बिजली का पता लगाया जाता है, बिजली का ना। चलो अब आओ, ये बनता कैसे ये वाला बच्चा, तो इस वाले में देखना, आराम से समझना, धीरे धीरे समझ में आ रहा ना सब लोगों को। चुल्ले क्या होते हैं, रुक रुक करके क्यों आ रही है वीडियो, कहाँ रुक रही है, चल तो रही है, भाग रही है बेटा, परेशान ना हो, रुकने की बात मत करो, ठीक है। इसमें देखो और कोई खास चीज़ नहीं है, आराम से समझोगे बहुत मज़ा आएगा, मज़ा तो आता ही है सर। ये देखो ये क्या है बच्चा, ये नर्म लोहे की एक क्रोड है। ये क्या है, नर्म लोहे की क्रोड है। इसके चारों ओर हमने एल्यूमिनियम का एक फ्रेम बना लिया। आराम से समझो, पहले फोटो बनाओ सुंदर सी, सुंदर फोटो बनाओ कि तुम्हें प्यार हो जाए कीलकित कुंडली धारा मापी से, समझ रहे हो। ये, ये एल्यूमिनियम का एक फ्रेम है। किसका फ्रेम है? एल्यूमिनियम का। ये क्या है, नर्म लोहे की क्रोड। बगल में लिख दें इधर, नर्म लोहे की क्रोड। अच्छा कोई पूछा नहीं अभी तक सर नर्म लोहे की क्रोड क्यों लगाते हैं, इसका क्या काम है? तो बता दें इसका काम है। इसका काम होता है कि जो चुंबकीय बल रेखाएं होती हैं, भाई हम अभी यहाँ पे एक हार्सो मैग्नेट लाएंगे, उसके बीच में इस कॉइल को रखें, फिर से टर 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 घुमाएंगे ना, एक कहानी होती है ना। तो जो चुंबकीय बल रेखाएं होती हैं उनको संकेंद्रित करना, उनको केंद्रित कर देना कि ऐसे तुम जाओगे, ऐसे तुम जाओगे, ऐसे तुम जाओगे, ऐसे तुम जाओगे, ये काम होता है इसका, ठीक। तो एल्युमिनियम का फ्रेम है, इसके ऊपर हमने तांबे के तार की कुंडली बांध रखी है, तांबे की तार की कुंडली, और अच्छे से पढ़ लो नहीं बदल जाएगी तुम्हारी जन्म कुंडली, ठीक ऐसे। इसके बाद क्या करते हैं, इस फ्रेम को दो चुल्लों के बीच में, ये बेटा ये जो लगे हैं ना इनको कहते हैं चुल्ले, देख लो। <laughs> पूछ रहा था एक बच्चा सर चुल्ले क्या होते हैं, देख लो बेटा यही होते चुल्ले। दो चुल्लों के बीच में से टांग देते हैं। तुम्हारे घर में लगा होगा जहां पे पंखा बांधा जाता है, ऊपर छत पे पंखा बांधा जाता है ना, ऐसे लटका देते हैं, फिर ऐसे ऐसे घूमता रहता है, उसी को चुल्ला कहते हैं बेटा, उसी को कहते हैं चुल्ले, समझ गए। इसे दो चुल्लों के बीच में ये पूरे कॉयल को, इस पूरे नर्म लोहे की क्रोड को लटका दिया जाता है ऐसे।
बात समझ में आ रही है ना? यहाँ पर क्या होती है कि स्प्रिंग लगी होती है। अब ये वाली स्प्रिंग समझो, ये स्प्रिंग क्यों लगी है? वही काम करने के लिए, बदले का आघूर्ण उत्पन्न करेगी। क्या करेगी बोलो? बदले का आघूर्ण उत्पन्न करेगी। ये स्प्रिंग लगी है, एक टर्मिनल टी वन ये हो जाता है, दूसरी स्प्रिंग यहाँ लगी है, दूसरा टर्मिनल टी टू यहाँ से हो जाता है। हमें जो धारा पता करनी होती है टर्मिनल टी वन पे इनपुट दे देते हैं और टर्मिनल टी टू से आउटपुट ले देते हैं। धारा आई और धारा गई, यहाँ से आई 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 आई, तेरी याद आई, ऐसे निकल गई। समझ में बात आई तुमरे? तुमको बात समझ में आई कि नहीं आई? ठीक। और ये पूरा सिस्टम रखना कहाँ है तुम्हें? ये पूरा सिस्टम रखना कहाँ है? इसको रखना है दो हार्सो मैग्नेट के बीच में। कहाँ रखना? हार्सो मैग्नेट के बीच में। कोई तुमसे पूछे कि हार्सो मैग्नेट ही क्यों लाते हो, हम वो बाजा वाला निकाल लाए मैग्नेट, उससे काम नहीं चलेगा, तो तुम कहोगे कि यहाँ पर जो चुंबकीय क्षेत्र होता है वो एक समान होता है, घर का टीवी बाजा फोड़ने की जरूरत नहीं है। ठीक है, घर का टीवी बाजा फोड़ने की जरूरत नहीं है। एक समान चुंबकीय क्षेत्र बने, इसलिए हम लोग क्या करते हैं, एक पाइप जैसे चुंबक को काट देते हैं और काट करके ऐसा बना देते हैं। देख पा रहे हो, ऐसे ऐसे, समझ रहे हो, ऐसे, ये इस प्रकार से बना होता है, बीच में ऐसे गोल सा बना होता है। क्लियर हुआ? ठीक। तो इस तरह की कहानी होती है। अच्छा, यहाँ पे क्या होता है कि जब आप यहाँ से धारा दोगे, यहाँ से धारा लोगे, तो भाई इसमें टार्क बनेगा। टार्क क्या करेगा? कॉइल को घुमाएगा। लेकिन उस कॉइल के विक्षेप को, जो टार्क उत्पन्न हुआ जिसके कारण कॉइल घूमी है, उसको हम कैसे डिटेक्ट करें, उसको कैसे नापें? तो यहाँ पर क्या करते हैं बच्चा, एक मीटर लाते हैं, एक पैमाना लाते हैं। यह लंबा चौड़ा पैमाना है, ये बीच में जीरो लिखा होता है। यहाँ पर दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, ऐसे डैश डैश लिखते चले जाओ, खाली हो तो लिख डालना रात भर में। दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, और फिर लंबी चौड़ी एक यहाँ से सुई लगी होती है। अब समझो, अब समझो, ये समझो। थैंक यू भैया देसी गेमिंग मस्ती। तुम लोग एक बात, ये जो सुपर चैट से पैसे दिया करते हो, इसके लिए इससे अच्छा है कि आपको डोनेट करने के लिए सीधे ऑप्शन दिया गया है। डोनेट करने के लिए सीधे ऑप्शन दिया गया है, नीचे अकाउंट नंबर दिए गए हैं। अगर कोई बच्चे को लग, अच्छा लगता हो कि हम कुछ कर रहे हैं तो सीधे वहाँ से डोनेट कर सकता है। सुपर चैट से जो पैसा आता है ना, ये पहले हमारे बाबा को जाता है। बाबा मतलब समझ रहे हो, यूट्यूब बाबा को, फिर वहाँ से फिर हमारे पास आता है, समय लग जाता है, अगले महीना मिलता है। <laughs> इसलिए कहते हैं ना, अगर आपको लगे कि नहीं सर लोग बहुत गरीब हैं, आजकल दो सौ उनचास का लेने लगे हैं, कोर्स भी देने लगे हैं, तब भी गरीब हैं, अगर कुछ ऐसा लगे सीधे बात दे दिया करो, ठीक है। चलो आगे समझें, बीच में पैसा आ गया सर आप भटक गए, पैसा आ जाता बीच में भटक जाते हैं ना।
चलो हो गया। आय हाय, तुम बाढ़ की तरह इश्क करते हो, मैं बिहार की तरह डूब जाऊं न, डूब न जाऊं तो कहना। तुम बेटा बिहार बने रह जाओगे। बिहार में शोक नदी भी है, हर साल शोक लाती है, और तुम बिहार बन गए तो तुम्हारे ऊपर भी हर साल शोक आएगा, इसलिए तुम बाढ़ के चक्कर में ना पड़ो, समझ रहे हो? <laughs> चलो आगे चले, इतना समझ गए। तो ये क्या लगा होता है, एक मीटर लगा होता है, पैमाना लगा होता है जिस पर ये सुई ऐसे घूमती है। अब देखो क्या होगा, जब धारा इधर से आके इधर जाएगी तो सुई इधर जाएगी, टर। फिर धारा जब इधर से इधर जाएगी, मेरा हाथ समझो रे, इधर धारा T1 से T2 टर्मिनल की ओर जा रही है, सुई ऐसे घूम रही क्लॉकवाइज, ऐसे ऐसे ऐसे। अब आपने T2 से इंटर करा के T1 से निकाला, T2 से इंटर करा के T1 से निकाला, तो अब की क्या होगा, ये सुई एंटी क्लॉक घूमेगी। तो इससे हम क्या करते हैं, धारा का मापन कर लेते हैं, और इससे क्या करते हैं, धारा का संसूचन कर लेते हैं। बात समझ में आई? तो आज हम लोगों ने केवल दो चीजों को समझा, एक निलंबित कुंडली धारा मापी को समझा, एक कीलकित कुंडली धारा मापी को समझा। इससे क्या करना है, धारा का मापन करना है या धारा का संसूचन करना है, कैसे बनाए जाते हैं, ये सब चीज़ें आज हमने आपको बता दी है। अगला जो कल का लेक्चर होगा बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। कल हम लोग इन्हीं धारा मापी से बनाएंगे अमीटर। अमीटर, अमीटर क्या है? वह यंत्र जिसके द्वारा किसी भी धारा परिपथ में वैद्युत धारा को मापा जाता है, सीधे सीधे माप देता है। 120 एम्पियर, 130 एम्पियर, 135 एम्पियर। अमीटर बनाएंगे कल, कल बनाएंगे। तुम लोग रिंच उंच लेके आना, ठीक है, रिंच मत ले आना, कॉपी पेन ले आना, हम बना देंगे कॉपी में, ठीक है। फिर हम बनाएंगे वोल्ट मीटर। वोल्ट मीटर क्या बनाएंगे कल? वोल्ट मीटर। कोई पूछे वोल्ट मीटर क्या है तो उसको बताओगे ऐसा यंत्र जिसके द्वारा कि ऐसा यंत्र जिसके द्वारा दो बिंदुओं के बीच का विभवांतर मापा जाता है। बताओ क्या मापा जाता है विभवांतर? घर में स्टेबलाइजर होगा, वैसे कुट पुट कुट पुट वाला होगा ना, उसमें जो बताता है वो वोल्ट मीटर होता है, 220 वोल्ट वो वोल्ट मीटर बताता है, ठीक है। अमीटर भी लगा होता है कहीं कहीं पे, देख सकते हो, ठीक है। इतनी चीजें समझ में आई सब लोगों को। चलें भाई, लास्ट में हमने कमेंट बता दो, बहुत सारी शिकायतें थे। एक लड़का बेचारा बाढ़ प्रिय बन रहा था, बिहार की तरह डूब जा रहा था। सर मैं कई दिनों बाद आया हूँ, कहाँ चले गए थे तुम? बस करते हैं आज की क्लास यहीं तक है, ठीक है। दो मिनट जो बोलना बोल दो। पैसे पैसे करती है, मैं पैसे की लगा दूं ढेरी तो बन जा मेरी। वाह बेटा, तुम शुरू रहते हो।
चलो चलो, बस करो बस करो बस करो। चलें फिर, आज के लिए इतना ही। और हाँ, जिन बच्चों ने हमारा कोर्स परचेज़ नहीं किया, हमारे ऐप को डाउनलोड नहीं किया, वो लोग अच्छे बच्चे हैं, कर सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। समझो उनको क्या करना है, गूगल प्ले स्टोर पे जाना है, वहाँ सर्च करना है Jay mahadev academy, बगल में प्रचार लगा रखे हैं, लगातार दिन भर दिखता है तुम लोगों को, फिर भी ऐप डाउनलोड नहीं करते हो। यही मोहब्बत है। बताओ, Jay mahadev academy का एंड्रॉयड ऐप आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद सीधे चले जाना स्टोर ऑप्शन में, ठीक है, थर्ड नंबर पे मिलेगा स्टोर। स्टोर पे जा कर के वहाँ पे Class 12th physics का टारगेट बैच, होली दिवाली जो भी कहो, सबसे तगड़ा ऑफर है दो सौ उनचास रुपये का। मात्र दो सौ उनचास रुपये में आपको दिया जा रहा पूरा साल भर का कोर्स, पूरा साल भर का। भैया एक बार दो सौ उनचास दे दो, फुर्सत पूरी ले लो एनसीईआरटी की बुक, पूरी ले लो कुमार मित्तल की बुक, हर चैप्टर के आपको हैंड रिटन नोट्स, हर चैप्टर के टाइप नोट्स और हर चैप्टर के वीडियो लेक्चर। वीडियो लेक्चर कौन से वीडियो लेक्चर? जो यूट्यूब पे फ्री में अवेलेबल है, यही वाली लाइव क्लास वहाँ पे वीडियो बन के चली जाएगी। चाहो तो दो सौ उनचास का ले सकते हो। जैसे स्टोर में जाओगे Class 12th physics का बैच मिलेगा, उसे परचेज करो। दो सौ उनचास रुपये में आजकल क्या मिलता है बाबा, एक अच्छी टी शर्ट भी नहीं मिलती है, और तुम लोग दो सौ उनचास का कोर्स नहीं खरीद रहे हो। खरीद लो भाई, इतना सस्ता कुछ नहीं मिलेगा। चलें, चले, अच्छा चलते हैं आज के लिए बस इतना है। सबको good night, bye bye, take care, ख्याल रखना, ठीक है।